हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल online iti पर। स्टूडेंट, Central Railway में आईटीआई पास कैंडिडेट्स के लिए एक बड़ी अप्रेंटिसशिप की भर्ती 2422 पदों पर हाल ही में जारी हुई थी और इसके नोटिफिकेशन की संपूर्ण जानकारी पिछली वीडियो में हमने आपको दी थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा हो तो आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, जिससे आपको पता चल जाएगा इस वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए क्या योग्यता मांगी गई है, क्या सिलेक्शन का प्रोसीजर है, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। आज की वीडियो में हम आपको इस वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरने का पूरा प्रोसेस बताने वाले हैं, जिससे कि आप इस वैकेंसी में खुद अपने मोबाइल से अप्लाई कर पाएंगे। तो स्टूडेंट्स, इस वैकेंसी में अप्लाई करने का जो लिंक है वो मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जहां से आप सीधा इस वेबसाइट को खोल पाएंगे। फिलहाल ये वेबसाइट हमने अपनी स्क्रीन पर खोल रखी है। आप इसमें नीचे की ओर देखेंगे दो ऑप्शन है, click here to apply online. ठीक है, हमें अप्लाई करने के लिए इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और अगर आप इस वैकेंसी का नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं तो नीचे की ओर क्लिक करके आप इस वैकेंसी का नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। अभी फिलहाल हम अप्लाई करने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। अप्लाई वाले लिंक पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर कुछ जानकारी आपको दी गई है जो कि जान लेना जरूरी है। सबसे पहले इस वैकेंसी में अप्लाई करने की लास्ट डेट 15 जनवरी 2023 है और अप्लाई करने फॉर्म भरने से पहले आपके पास जो डॉक्यूमेंट स्कैन होने चाहिए वो आप देख लें। सबसे पहले आपका स्कैन फोटो होना चाहिए, सिग्नेचर होना चाहिए। ये जो दोनों चीज़ें हैं ये जेपीजी फॉर्मेट में स्कैन होनी चाहिए और अधिकतम 60 केबी तक ये स्कैन हो सकती है, यानी 60 केबी से कम में आपको स्कैन करनी है। इसके अलावा आपका बर्थ सर्टिफिकेट यानी टेंथ की मार्कशीट या स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट, आपकी आईटीआई की मार्कशीट, आईटीआई का सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट, अगर आप एसटी एससी ओबीसी में अप्लाई करना चाहते हैं तो जाति प्रमाण पत्र, अगर आप डिसेबल्ड कैंडिडेट हैं तो आपका disability certificate, ex service serviceman certificate, ये चारों पांचों चीज़ें आपको स्कैन कर लेनी है। और ये जो स्कैन करनी है पीडीएफ फॉर्मेट में आपको स्कैन करनी है और 100 केबी से कम में आपको स्कैन करनी है। ठीक है, ये आप देख लें। इसके बाद आप नीचे की ओर देखेंगे, सबसे पहले आपको अप्लाई करने के लिए अपना रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद आपका एप्लीकेशन फॉर्म आपको भरना है, उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, उसके बाद अपनी फ़ीस पे करनी है और लास्ट में सेव करके आपका जो ये फॉर्म है डब्ल्यू सॉरी Central Railway की इस वैकेंसी का वो अप्लाई हो जाएगा। ठीक है, तो हम सबसे पहले Apply Online पर क्लिक कर देते हैं। ठीक है, Apply Online पर क्लिक करने के बाद पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर लॉगिन का पेज दिया हुआ है। यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ लिंक दिया हुआ है, क्लिक here to register, यहाँ पर हमें क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद रजिस्ट्रेशन का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले अपनी डिटेल्स फिलअप करनी है। सबसे पहले आप देखेंगे कि यहाँ पर दिया हुआ है please select the state you belong to, यानी आप जिस राज्य के निवासी हैं यहाँ पर आपको उसको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ सेलेक्ट कर लेता हूँ महाराष्ट्र। ठीक है, आपका जो राज्य है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लें। इसके बाद आपका आधार कार्ड नंबर, वो आपको यहाँ पर डाल देना है। अगर आपने आधार कार्ड के लिए अप्लाई किया है तो आप अपना इनरोलमेंट नंबर भी यहाँ पर डाल सकते हैं, उसके लिए आपको यहाँ पर इसे सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद कैंडिडेट फुल नेम में आपको आपका नाम जो कि आपकी टेंथ की मार्कशीट में दिया हुआ है, सेम एज it is आपको यहाँ पर डाल देना है कैपिटल लेटर्स में, ठीक है। नीचे की ओर आपके पिता का नाम आपको डाल देना है। इसके बाद आपको आपका जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। आप जिस कैटेगरी से अप्लाई करना चाहते हैं वो आपको कम्युनिटी में सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। आपका ईमेल आईडी आपको भर देना है। ईमेल आईडी के बाद आपको मोबाइल नंबर भरना है। ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको वही डालने हैं जो कि आपके चालू रहते हैं, क्योंकि आगे कोई भी इंफॉर्मेशन आपको जो मिलने वाली है आपको ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पे ही मिलेगी, तो इसको सही से आप डालें। डेट ऑफ बर्थ आपकी टेंथ की मार्कशीट में जो दिया हुआ है वो आपको यहाँ पर भर देना है, ठीक है। अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं तो आपको येस पे सेलेक्ट कर लेना है, उसका डॉक्यूमेंट आपको आगे अपलोड करना पड़ेगा, नहीं है तो नो पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। इसी तरीके से एक्स सर्विसमैन वाले कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। लास्ट में आपको आपकी जो आईटीआई पास ट्रेड है वो आपको सेलेक्ट कर लेनी है। उदाहरण के लिए जैसे कि अगर यहाँ पर काफ़ी सारी ट्रेड्स दी हुई है जिसमें ये वैकेंसी निकली हुई है, अगर आप सेलेक्ट करते हैं इलेक्ट्रीशियन, तो इलेक्ट्रीशियन आप सेलेक्ट कर लें। नीचे की ओर आप देखेंगे कि जिस ट्रेड में आपने आईटीआई की हुई है उसी ट्रेड में आप अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर ट्रेड के ऑप्शन में वही ट्रेड खुल जाएगी, आपको सेलेक्ट कर लेनी है और उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है।
नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद इस तरीके का पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपने जो डिटेल्स फिल करी है रजिस्ट्रेशन के दौरान वो एक बार और कंफर्म करने के लिए कहा जाएगा। अगर आप इन डिटेल से संतुष्ट हैं, सही हैं, तो यहाँ पर आपको टिक करके रजिस्टर पर क्लिक कर देना है। इस तरीके से आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। फिर आप।
ईमेल आईडी पर आपको एक मेल जाएगा जहां पर आपको रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड वहां पर मिल जाएगा। साथ ही आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो कि हमने डाला था वहां पर एक ओटीपी जाएगा। इन तीनों की सहायता से हमें लॉगिन कर लेना है। जैसे कि क्लिक here to login पर हम क्लिक करेंगे और जो हमें रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड मिला है ईमेल पर वो हमें यहाँ पर डाल देना है। ईमेल आईडी और पासवर्ड से लॉगिन कर लेने के बाद आपका जो मोबाइल नंबर है जहाँ पर आपको एक ओटीपी मिला होगा वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना है, जिससे कि आपका मोबाइल नंबर है वो भी वेरीफाई हो जाएगा। यहाँ मैं ओटीपी डाल रहा हूँ और वेरीफाई मोबाइल नंबर पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद आपका जो पुराना पासवर्ड है वो आपको डालना है और आपका जो नए पासवर्ड है वो आपको डाल कर इसे कंफर्म करके अपडेट कर लेना है, जिससे कि आप दोबारा जब आप लॉगिन करेंगे वो आप नए पासवर्ड से कर पाएंगे और जो नया पासवर्ड डालें वो आपकी सुविधा के हिसाब से आप डाल सकते हैं। पुराने पासवर्ड को बदल लेने के बाद हमें रजिस्ट्रेशन आईडी और नए पासवर्ड के साथ इसे दोबारा से लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हम जिस डिवीजन की जिस यूनिट में अप्लाई करना चाहते हैं उसे यहाँ सेलेक्ट करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं क्लस्टर क्लस्टर अप्लाइंग फॉर का ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें हमें डिवीजन सेलेक्ट करना है। जैसे मुंबई, भुसावल, नागपुर, pune, जिस भी डिवीजन में आप अप्लाई करना चाहते हैं उसे यहाँ सेलेक्ट कर लें। मान लीजिए मैं मुंबई डिवीजन में अप्लाई करना चाहता हूँ, मैंने मुंबई डिवीजन सेलेक्ट कर लिया। मुंबई डिवीजन में जिस यूनिट्स में मैं अप्लाई करना चाहता हूँ उसे मुझे यहाँ सेलेक्ट करना पड़ेगा। सारी यूनिट्स के नाम आ गए हैं। मान लीजिए मैं कुर्ला डीजल शेड में अप्लाई करना चाहता हूँ तो कुर्ला डीजल शेड में सेलेक्ट करूँगा और यहाँ एरो वाला बटन है उस पर क्लिक कर दूंगा। सिंगल एरो वाले बटन पर अगर मैं डबल एरो पे क्लिक करूंगा तो सारी यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएंगे। जैसे कि मैं आपको करके बताता हूँ, डबल एरो पे मैंने क्लिक किया तो इस तरीके से ये सारे सेलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। पर मैं केवल सिंगल यूनिट को सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए मैं कुर्ला डीजल शेड को सेलेक्ट करना चाहता हूँ तो सिंगल यूनिट पे मैंने क्लिक, सिंगल एरो पे क्लिक कर लिया तो ये सेलेक्ट हो गया है। इसके बाद कुर्ला डीजल शेड के बाद मैं चाहता हूँ कि अगर यहाँ पर मेरा सिलेक्शन ना हो, नहीं हो सकता तो दूसरी प्रायोरिटी मेरी परेल वर्कशॉप रहेगी, तो मैं परेल वर्कशॉप सेकंड नंबर पे सेलेक्ट कर लूँगा। इसी तरीके से मुझे प्रेफरेंस अपनी अपनी डाल देनी है, दो मैंने अपनी डाल दी है। तीसरे नंबर पे मैं चाहता हूँ माटुंगा वर्कशॉप पे मैं मेरी प्रेफरेंस रहे, तो मैंने तीसरा पे माटुंगा वर्कशॉप को सेलेक्ट कर लिया। इसी तरीके से मैंने कुर्ला सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। इस तरीके से आप अपनी प्रेफरेंस सेलेक्ट कर सकते हैं। जिस प्रेफरेंस को आप ऊपर रखेंगे, जिस यूनिट को आप ऊपर रखेंगे, आपकी प्रायोरिटी के रूप में उसे माना जाएगा। इसके बाद लास्ट में आपको सेव एंड प्रोसीड कर देना है। इसके बाद जो पेज ओपन होगा यहाँ पर आपको आपकी एजुकेशनल जो क्वालिफिकेशन है उसकी डिटेल्स फिलअप करनी है। सबसे पहले आप देखेंगे कि आपको आपकी एसएससी की क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पे फिल करनी है। सबसे पहले यहाँ दिया हुआ है बोर्ड और एग्जाम अथॉरिटी। यहाँ पर आपको आपका जो बोर्ड है, यहाँ चार बोर्ड के नाम दिए हुए हैं, Andhra board, Kerala board, CBSE other. आपका बोर्ड अगर अदर है तो आप उसको यहाँ पर सेलेक्ट कर लें और आपके बोर्ड का यहाँ पर आप नाम डाल दें, जैसे कि मैं नाम डाल देता हूँ, ठीक है। इसके बाद आपको आपके स्कूल का नाम डाल देना है। इसके बाद आपको ईयर ऑफ पासिंग, आपका जो पासिंग का ईयर है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद नेक्स्ट में आप देखेंगे आपको आपकी जो दसवीं की जो मार्कशीट है उसका जो सीरियल नंबर है वो यहाँ पर आपको फिल कर देना है। आगे आपको मैं बता दूं कि जो आपके दसवीं में सब्जेक्ट हैं, एसएससी में सब्जेक्ट हैं, वो आपको यहाँ एक एक करके सेलेक्ट कर देना है। जैसे कि इंग्लिश में एक उदाहरण के लिए सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसमें जो आपके टोटल मार्क्स प्राप्त किए हैं आपने वो यहाँ पर डाल देना है। मान लीजिए इंग्लिश में आपने अस्सी नंबर प्राप्त किए तो अस्सी नंबर डाल दें। कितने में से अस्सी अंक प्राप्त किए हैं, जैसे हंड्रेड में से आपने प्राप्त किए तो हंड्रेड आपको डाल देना है। इसके अलावा आपको जो अन्य सब्जेक्ट हैं वो आपको सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि हिंदी आप सेलेक्ट कर लें नेक्स्ट, ठीक है। हिंदी में आपने मान लीजिए पचासी आपको अंक मिले हैं, ठीक है, हंड्रेड में से वो आपको सेलेक्ट कर लिए, ये आपने ऐड एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कर ली। इस तरीके से आपको आपके जो छः सब्जेक्ट हैं टेंथ के वो आपको सेलेक्ट कर लेने हैं, ठीक है। आगे मैं आपको बता दूं, आपको आपका एड्रेस यहाँ पे लिख देना है, आपका एड्रेस आप भर दें, पिन कोड आपका भर दें, सिटी और डिस्ट्रिक्ट आप सेलेक्ट कर लें। नेक्स्ट आपको नीचे की ओर टेक्निकल क्वालिफिकेशन डिटेल में आपकी जो आईटीआई की जो क्वालिफिकेशन डिटेल वो आपको भर देनी है, जैसे कि आईटीआई पास ट्रेड और एप्लीकेशन फॉर ट्रेड, इसमें इलेक्ट्रीशियन ऑलरेडी लिखा हुआ है जो कि हमने शुरू में सिलेक्ट किया था। आईटीआई ईयर ऑफ पासिंग में आपको पासिंग ईयर सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि दो हज़ार बाईस में सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद जो आपका एनटीसी सर्टिफिकेट है उसका जो नंबर है, यानी आपका जो आईटीआई का सर्टिफिकेट है उसका जो सीरियल नंबर है वो आपको यहाँ डाल देना है। इसके बाद आपको आपके इंस्टीट्यूट का नाम यहाँ पर डाल देना है, आईटीआई इंस्टीट्यूट का नाम डलेगा। आपने जिस भी अथॉरिटी से आईटीआई के, जैसे एनसीवीटी एससीवीटी, वो आपको यहाँ पर डाल देनी है। मैक्सिमम पासिंग मार्क्स आपको आईटीआई के यहाँ पर लिख देने हैं, जैसे चौदह सौ आपने यहाँ पर लिख दिए हैं। आपने कितने अंक प्राप्त किए हैं वो यहाँ पर आपको भर देने हैं, ठीक है। इस तरीके से सारी डिटेल्स आपको भर देनी है। इसके बाद सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट पेज पर आपको आपके जो डॉक्यूमेंट्स है वो अपलोड करने हैं। सबसे पहले आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको आपका फोटो अपलोड करना है जो कि जेपीजी फॉर्मेट में होगा और साठ केबी से ज़्यादा नहीं होगा। इसी तरीके से आपको सिग्नेचर अपलोड करना है जो भी जेपीजी फॉर्मेट में होगा। नीचे की ओर आपको आपकी टेंथ की मार्कशीट चूज फाइल पर जाकर सेलेक्ट कर लेनी है जो कि पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड होगी।
ठीक है। इसी तरीके से नीचे की ओर आपकी जो दसवीं की मार्कशीट है वो दोबारा से अपलोड करनी है एज ए बर्थ सर्टिफिकेट के रूप में, ठीक है। नीचे की ओर आप देखेंगे आपका आईटीआई की चारों सेमेस्टर या फिर दोनों ईयर की कंसोलिडेटेड मार्कशीट आपको अपलोड करनी है। उसके बाद आपको आपका ट्रेड सर्टिफिकेट यानी आईटीआई का सर्टिफिकेट अपलोड कर देना है। अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड है तो आपको उसका भी अपलोड करना पड़ेगा। और कास्ट सर्टिफिकेट अगर आपको अनरिजर्व कैटेगरी के अलावा किसी अन्य category S C S T O B C में अप्लाई कर सकते करते हैं तो वो आपको अपलोड करना पड़ेगा। ये बाकी की चीज़ें आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करनी है जो कि सौ के बी से कम में आपको अपलोड करनी है, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ येस और नो क्लिक करना है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि I clarify I certified that the upload certificate is in Hindi and English. Hindi और इंग्लिश के अलावा किसी अन्य भाषा में अगर आपके सर्टिफिकेट्स हैं तो आपको नो पर क्लिक करना है, उसमें आपको अलग से एफिडेविट देना पड़ेगा, अदरवाइज आपको यस सेलेक्ट कर लेना है चूंकि आपके सर्टिफिकेट हिंदी और इंग्लिश दोनों में से किसी एक लैंग्वेज में होंगे, ठीक है। इसके बाद आपको सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका फॉर्म फाइनल सबमिशन के लिए ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप आपके फॉर्म को, आपके अपलोड किए हुए डॉक्यूमेंट्स को चेक कर सकते हैं। अगर सब सही है तो आप नीचे दिए गए चेक बॉक्स पर टिक करके अपना फॉर्म फाइनल सबमिट कर सकते हैं। फाइनल सबमिट होने के बाद आपका पेमेंट के लिए फॉर्म खुल जाएगा, जहाँ पर आप online mode, debit card, credit card से अपना पेमेंट पे करके अपना फॉर्म फाइनल सबमिट कर सकते हैं।
तो स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन अच्छे से समझ में आ गई होगी और अपना आप फॉर्म खुद फिल कर पाएंगे। अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर भी अपना प्रश्न पूछ सकते हैं। अगर आप आईटीआई से जुड़ी इन्फॉर्मेशन, आईटीआई की जॉब्स और अप्रेंटिसशिप सर्च कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें। आप देखेंगे कि हमारे चैनल पर आईटीआई की जॉब की कई सारी नोटिफिकेशन हम डालते रहते हैं, जैसे कि अभी भेल भोपाल में आईटीआई की कैंडिडेट्स के लिए अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी निकली हुई है। करेंसी नोट प्रेस नासिक में आईटीआई की परमानेंट भर्ती निकली है। इंडियन पोस्ट चेन्नई में भी आईटीआई की कैंडिडेट्स के लिए परमानेंट भर्ती है। वीएनआईटी में परमानेंट भर्ती, कई सारी भर्तियां हैं। सारी जानकारी मिलेगी हमारे चैनल पर, तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर ले। साथ ही हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर ले और इंस्टा पे हमें फॉलो कर ले, वहां पर भी आपको सारी जानकारी सबसे पहले मिल जाएगी। तो स्टूडेंट्स, मिलते हैं अगली वीडियो में। Take care.